27 सितंबर 2024 को इस्राइली एर फोर्स ने लेबनान की राजधानी बेरूत में करीब 80 टन के बम गिराय थे ये बम बंकर रोधी थे जिनके फटने से छे बिल्डिंगे मिट्टी में मिल गई और इन्हीं बिल्डिंग्स के नीचे हिजबुला प्रमुक हसन नसर ला का बंकर था जिसमें वो अपने कमांडरों के साथ मीटिंग कर रहा था लेकिन बड़ा सवाल ये है कि इसराइल को हिजबुला चीफ की सटीक लोकेशन के बारे में पता कैसे चला तो हम आपको बता दें कि इसको लेकर फ्रांस के अखबार ले पैरिसियन ने अपनी एक रिपोर्ट में खुलासा किया है कि एक इरानी जासूस ने हसन नसरला की लोकेशन के बारे में आईडियफ को खबर दी थी जिसके बाद आईडियफ ने उस लोकेशन पर ताबर तोड बंबारी कर दी और इस हमले में नसरला के साथ दक्षणी कमांड के मुखिया अलकराकी के साथ कई टॉप कमांडर मारे गए फ्रांस के अखबार ने लिबनान में अपने एक सूत्र के हवाले से कहा कि इरानी जासूस ने इसराइली अधिकारियों को ये जानकारी दी थी कि हसन नसरला कई टॉप कमांडर्स के साथ बेरूत के उपनगरिये इलाके में एक अंडरग्राउंड बंकर में जाएगा और इसके बाद इसराइली सेना लेबनान के समया नुसार सुबह करीब 11 बजे ट्वीट करती है कि हसन नसरला अब दुनिया को आतंकित नहीं कर पाएगा और इसके बाद हिजबुला ने नसरला की मौत की पुष्टी कर दी थी वहीं अमेरिकी अखबार दन्यूयोक टाइम्स में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक हिजबुला के साथ 2006 में युद के बाद IDF ने अपनी पूरी ताकत हिजबुला के खिलाफ एक जासूसी तंत्र बनाने में जोगती थी जिसकी वज़ा से उसको हाल ही में हिजबुला के खिलाफ बड़ी सफल ताइम इली क्योंकि 2006 का युद करीब एक महीने तक चला था और उस वक्त नसरला किसी तरह से बच गया था और इसके बाद ही इसराइल ने अपने काफी संसाधन हिजबुला के खिलाफ एक जासूसी का जाल बिछाने में खर्च किये थे IDF की यूनिट 8200 सिगनल एजिनसी ने हिजबुला के सेलफोन और अन्य संचार साधनों को इंटरसेप्ट करने के लिए बेहधी ताकतवर टूल बनाए इस यूनिट में कॉमबेट रेंज के अधिकारी शामिल किये गए जो जरूरी सूचना तुरं सैनी को और एर फोर्स के साथ साज़ा कर सके नियूँ यॉक टाइम्स का कहना है कि नसरल्ला को मारने का फैसला हाल के दिनों मे लिया गया और अमेरिका को ये बात नहीं बताई गई क्योंकि इसराइल को डर था कि कहीं अमेरिका को बताने से नसरल्ला को मारने का मौका हाथ से ना निकल जाए लेकिन हैरान करने वाली बात ये है कि इसराइली अधिकारी हिजबुला के साथ सीज फायर पर अमेरिका के साथ बाच्चीत कर रहे थे और उधर पी-म नितन्याहु यूएन महासभा में भाशन के लिए अमेरिका पहुँचे थे और नितन्याहु ने UN में अपने संबोधन में कुछी समय पहले नसर अल्ला की मौत के आदेश को तामील कर दिया था और उनके इस आदेश पर रक्षा मंत्री योव गेलेंड समेथ कैबिनेट ने मोहर लगा दी थी और इस हमले की सूचना अमेरिका को उस वक्त दी गई जब इसराइली लड़ाकु जेट्स नसर अल्ला को मारने के लिए हवा में उड़ान भर चुके थे और इसी दोरान नितन्याहु अमेरिका के साथ लेबनान में सीज़ फायर पर बाचीत कर रहे थे लेकिन जैसे ही अमेरिका को ये खबर लगी तो उसे ऐसा महसूस हुआ कि इसराइल ने उसे गुमरह किया है हाला कि इसराइली कैबिनेट के रीजनल कॉर्परेट मंतरी डेविड एम सेलेम और वित मंतरी बेजले स्मोट्रिच ने इस फैसले का विरोध जताया था लेकिन बाद में रक्षा मंतरी से बात करने के बाद ये सब ही मान गए और फिर रक्षा मंतरी यौवगेलेंट ने नितन्याहू को फोन किया और उधर से नितन्याहू ने इस ओप्रेशन को हरी जंडी दे दी झाल चाल झाल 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 में पॉर्जवेलेंट लेकिन बाद बाद डाल